हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। आप लोग के सामने एक न्यू टॉपिक आज लेके आया हूं और डिस्कस करने वाला हूं आप लोग के साथ, जो कि इस बेसिक cyber ethics के बारे में है। और cyber ethics के के अंतर्गत जो कुछ टॉपिक्स ऐसे आते हैं तो उसके बारे में आज हम लोग जानेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना किसी देर के। पहले तो हम लोग ये जानेंगे कि netiquette क्या है और इसकी पॉसिबिलिटीज़ क्या है और ये बेसिक cyber ethics में क्यों आते हैं और क्यों हमें ये चीज़ हमें जाननी है कि ये चीज़ है क्या। netiquette एक कॉम्बिनेशन, एक नेटवर्क का वर्ड है जहाँ पर एथिक्यूटी को डिफाइन किया गया है कि एथिक्स क्या होता है, कि आप जब साइबर साइबर का मतलब क्या होता है, इंटरनेट, इंटरनेट के अंदर कोई भी चीज़ अगर आप करते हैं और इंटरनेट में जैसे आप सर्फिंग कर रहे हैं या फिर कोई भी काम करते हैं या फिर कोई भी सर्च कर रहे हैं या फिर कुछ भी पढ़ाई कर रहे हैं, तो ये सारे चीज़ें साइबर के अंदर आती है, अंतर्गत आती है। जो भी हम लोग शॉपिंग वगैरह करते हैं, ये सारी चीज़ें ऑनलाइन चीज़ें जितने भी होती हैं। तो netiquettes जो होता है ये एक ऑनलाइन जो पॉजिटिव एक वे होता है कि कैसे हम लोग कोई, ये एथिक्स के अंदर ही आता है कि हम लोग कुछ गलत ना करें, तो उसके बारे में ही है। और कुछ इसमें रूल्स होते हैं और ऑनलाइन हमारी जो बिहेवियर है वो कैसी होनी चाहिए, जो netiquette के क्यूटीज़ के अंदर में आती है वो देखिएगा ये एक रिसोर्सफुल है जहाँ पर कि सोशल मीडिया हो गया, कि जहाँ पर हमें कैसा खुद को शो करना है कहीं पर भी, कि जिससे कि हम लोग किसी लॉ को ब्रेक ना करें। ये जो जो आप वर्ड देख रहे हैं netiquette, जो जिसके अंतर्गत ये चीज़ आती है कि हम लोग जैसे आप पहला यहाँ पर आप पिक्चर में देख सकते हैं कि हमें जैसे कभी भी किसी लोग के साथ बात कर रहे हैं या फिर सोशल मीडिया के थ्रू, तो हमें गलत बातें नहीं शेयर करनी है या फिर हमें उनसे मिस मिसबिहेव नहीं करनी चाहिए। तो ये सारी चीज़ें, या फिर हमें कोई ऐसी चीज़ें नहीं बतानी है या फिर नहीं करनी है कि जिससे दूसरे को हार्म करे, तो ये इसके अंतर्गत ही आती है। नेक्स्ट आती है आपको don't write at all in caps, मतलब कि आप को कभी भी आप बैड वे में किसी को भी ऐसे मत बोलिए कि जिससे कि ये दूसरे को ख़राब लगे, कि वो कंप्यूटर का ज़रिया या फिर सोशल मीडिया हो या फिर ऑनलाइन कोई भी तरीका हो, उस चीज़ में करने के लिए ये चीज़ मना कर रहा है, जो कि ये एथिक्स में आता है कि आप एक अच्छे इंसान हैं तो फिर आप ज़रूर है कि ये ज़रूरी है कि आप किसी दूसरे को आप नहीं बोलेंगे बोलेंगे या फिर आप उनको हार्म नहीं करना चाहेंगे, तो आप बोल के भी दूसरे को हार्म नहीं करना चाहेंगे। तो ये सारी चीज़ें को ध्यान रखते हैं हम लोग। तीसरा जो है netiquette में आता है कि आप कोई भी चीज़ पब्लिश करने से पहले या फिर कोई भी चीज़ नेट में आप छोड़ने से पहले उसे एक बार आप खुद से देख लीजिए कि क्या वो दूसरे को आप, आप हानि पहुंचा रहे हैं, वो किस टाइप का हानि पहुंचा रहा है। अगर आप कोई अगर ऐसा ब्लॉग लिखे हैं या फिर कोई भी ऐसा वो वीडियोस है, कोई भी ऐसा वो इमेज है, कोई भी ऐसा वो टेक्स्ट है जो आप लिखते हैं, या फिर वो कोई भी कुछ भी तरीका हो सकता है जो कि नेट में हम लोग यूज़ करते हैं, वो ऐसा तरीका नहीं होना चाहिए कि दू-, दूसरे को हर्ट करे या फिर दूसरे को हानि पहुंचाए। तो हमें ऐसी चीज़ों को पब्लिश, पोस्ट को पब्लिश नहीं करनी है कि दूसरे को वो हार्म करे। तो ये एथिक्स में आती है, जो कि हम लोग, अ, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि एक अच्छे इंसान कभी भी ये चीज़ नहीं करेगा किसी दूसरे के साथ। तो ये एथिक्स के अंदर आती है कि हम लोग कंप्यूटर जब यूज़ कर रहे हैं तो उसका मिसयूज़ ना करें, उसका जो सही यूज़ है उस चीज़ को हम लोग रखें और उसी चीज़ को यूज़ भी करें। चौथा में आता है कि हम लोग किसी के साथ ना खेलें, डोंट फन विथ समवन, कि आप किसी के साथ मतलब मजाक ना करें कि नेट के थ्रू, क्योंकि अगर आप किसी के साथ अगर मजाक भी करते, किसी का अगर आप uh, कोई मैसेज, ऐसा मैसेज करते या फिर किसी का अगर आप अगर अकाउंट अगर हैक कर लेते, किसी को अगर साइबर बुली करते हैं, तो ये सारे चीज़ें ऐसी चीज़ें नहीं करनी है कि जिससे सामने वाले इंसान को आप उनको हानि पहुंचा रहे हैं या फिर उनको प्रॉब्लम में डाल रहे हैं किसी भी। तो ये सारे चीज़ें नहीं करनी है जो कि एथिक्स में आती है, जो netiquettes के अंदर में आती है। इसके बाद है आपकी जो कि है अपना लैंग्वेज जो है, जो हम लोग भाषा बोलते हैं, जो कि आपके सामने जैसे मैं बात कर रहा हूँ या फिर कोई भी बात करते हैं, तो ये जो वर्ड जो भी बात हम लोग करते हैं, ऐसी बात नहीं करनी है कि जिससे सामने वाले इंसान को वो ख़राब लगे। हमारे, हमारा जो वॉइस है या फिर जो भी वर्ड हम लोग यूज़ करें वो काइंड हो, मतलब किसी को जब भी वो कोई भी सुने उस चीज़ को तो उस चीज़ को ये समझे कि नहीं, जो सामने वाला बंदा बात कर रहा है या फिर जो भी बात करना चाह रहा है वो बहुत ही अच्छा इंसान है। तो एज ए काइंड वे में हमें बात करनी है, तो ये भी एक एथिक्स में आती है। इसके बाद आती है कि आप अपने आप को ऐसा एक इन, मतलब ऐसे रिप्रेजेंट करिए ऑनलाइन कि आपको ये ना कहे कि आप कुछ गलत कर रहे हैं। तो गलत का मी, मीनिंग क्या है कि आप किसी को ना हार्म करें, किस कोई भी ऐसा पोस्ट ना करे कि जिससे आप दूसरे किसी को हा, किसी को आप हानि पहुंचाएं। तो ये netiquettes के अंदर में ये आती है। तो आशा करता हूँ ये टॉपिक आपको समझ में आई है कि ये क्यों इतना इंपॉर्टेंट है, cyber ethics के अंदर में ये आती है। नेक्स्ट आता हूँ कि सॉफ्टवेयर लाइसेंस। सॉफ्टवेयर लाइसेंस का नाम तो आप लोग ने सुना होगा, ये जो वर्ड है इसके बारे में सुना होगा। सॉफ्टवेयर लाइसेंस जो होती है ये एक एग्रीमेंट होती है जो कि कंपनी के बीच में दो ऑर्गेनाइजेशन या फिर कोई ऑर्गेनाइजेशन का एक परमिशन होता है, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन कोई भी एक सॉफ्टवेयर बनाती है तो ये जो सॉफ्टवेयर बनाती है तो उसका खुद का एक लीगल अपने पास एक ये परमिशन अथॉरिटी रहता है कि मैंने ये चीज़ डेवलप किया है तो मेरे इजाज़त के बिना कोई भी वो सॉफ्टवेयर यूज़ ना करे। तो ये इसीलिए ही बनाया गया है कि मल्टीपल इसकी कॉपी को मतलब हम लोग जब यूज़ करते हैं तो ये पायरेसी कहलाती है। कि जैसे आप विंडोज़ में अगर हम लोग बिना की के अगर हम लोग यूज़ करते हैं तो फिर वो पायरेसी होती है। तो वैसे ही ये लाइसेंस का जो मतलब होता है कि कोई भी इसका मिसयूज़ ना कर सके, इसीलिए कंपनी क्या करती है, खुद को एक रेवेन्यू जनरेट करने के लिए कि मतलब कुछ पैसे कमाती है उसके थ्रू, या फिर कुछ जो भी डेवलप किए तो उसके लिए तो उसने अपना मैन पावर लगाया है उस चीज़ को डेवलप करने के लिए। उतने सारे आप डेवलपर वहाँ पर यूज़ हुए हैं कि कोई भी सॉफ्टवेयर को जनरेट करने के लिए या फिर डेवलप करने के लिए। तो इसके लिए जो भी पैसा खर्चा होता है वो तो जब कोई भी इंसान उसे यूज़ करता है तो उसे तो पे थोड़ी बहुत करनी पड़ती है, जिससे कि वो जितना खर्चा किया है उतना उसे मिल सके वापस। इसीलिए वो लोग लाइसेंस लगाता है और इसका कोई मिसयूज ना कर सके इसलिए भी उसको लाइसेंस किया जाता है कि इससे पता रहे कि कहाँ कहाँ मेरा जो सॉफ्टवेयर है वो कहाँ कहाँ यूज़ हो रहा है। तो ये चीज़ हो गई आपकी सॉफ्टवेयर लाइसेंसिंग में। सॉफ्ट ये एक सिंगल यूज़र, इसका जो सॉफ्टवेयर की लाइसेंस होती है ये कोई कितने कुछ तरीके की मतलब ये सॉफ्टवेयर लाइसेंसिंग होती है जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। पहला होता है single user licence. Single user licence का मतलब कोई एक ऐसा सॉफ्टवेयर जो सॉफ्टवेयर एक ही यूजर के लिए बना है और वो वही चला सकता है। जैसे कि आपका एंटीवायरस, एंटीवायरस में एक ही की रहता है, या फिर एक विंडोज, विंडोज का जो एक ऑपरेटिंग सिस्टम है जिसका एक ही की होता है कि मतलब आप अगर खरीदते हैं तो आपके लिए ही वो की बना हुआ है, तो आपके कंप्यूटर में ही वो चलेगा, दूसरे के कंप्यूटर में वो की नहीं चलेगा और आपका जो ओएस है दूसरे कंप्यूटर में नहीं चलेगा। तो इसीलिए आपका ये, ये होता है सिंगल यूजर लाइसेंस। इसका मतलब होता है कि आपके लिए ही आपने खरीदा है तो ये आप ही को लाइसेंस दिया गया है। तो इसका मतलब क्या हुआ, सिंगल यूजर लाइसेंस। इसके बाद आती है नेक्स्ट में कौन सी, multi user licence. Multi user licence क्या होता है, ये क्या होता है कि एक इंस्टॉल, एक प्रोग्राम जो कि इंस्टॉल होता है मल्टीपल कंप्यूटर में इंस्टॉल होती है और उसे बहुत सारे नंबर्स ऑफ यूजर्स मतलब यूज करते हैं, या फिर मल्टी यूजर जिसे लाइसेंस भी, इसे मल्टी यूजर लाइसेंस भी कहते हैं कि एक साथ बहुत सारे कंप्यूटर इसे यूज कर सकते हैं। जैसे कि स्कूल और कॉलेजेस में आप लोग को पता होगा कि एक ही मतलब सॉफ्टवेयर वहाँ पर डाला जाता है और बहुत सारे कंप्यूटर में हम लोग यूज़ कर सकते हैं, तो इसे हम लोग क्या कहते हैं, मल्टी यूज़र कहते हैं। तो ये इसका एग्जाम्पल भी अगर देखा जाए तो जैसे एंटीवायरस हो गया, क्विक हिल का हो गया, या फिर विंडोज़ का हो गया, विंडोज का विंडोज़ का सर्वर साइड हो गया कि जो मल्टी यूज़र जो ऑपरेटिंग सिस्टम जो होता है कि जिसमें मल्टी मल्टीपल लाइसेंस एक साथ मतलब दिया जाता है कि वो एक आप अगर एक ही खरीदते हैं तो आप बहुत सारे कंप्यूटर में यूज़ कर सकते हैं, तो ये मल्टी यूज़र लाइसेंस होता है। ये एक और एक तरीके का मतलब सॉफ्टवेयर लाइसेंस होता है। और एक क्या होता है, साइट लाइसेंस। साइट लाइसेंस का मतलब क्या होता है कि एक प्रोग्राम जो कि अनलिमिटेड अमाउंट ऑफ कंप्यूटर में मतलब बहुत सारे कंप्यूटर में आप इंस्टॉल कर सकते हैं, वहाँ पर बहुत सारे कंप्यूटर में चला सकते हैं, बहुत सारे यूज़र उसे यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि स्कूल में या फिर बिजनेस में, जैसे हो गया आपका कोई भी कंपनी हो गया, अपने कंपनी में बहुत सारे कंप्यूटर है, वो सारे कंप्यूटर को उन्हें चलाना है, तो वहाँ पर क्या होता है कि साइट लाइसेंस होता है कि मतलब वहाँ पर बिजनेस के लिए एक बहुत ज़्यादा मतलब कंप्यूटर के यूज़ करने की ज़रूरत पड़ती है, तो वहाँ पर क्या करेंगे कि साइट लाइसेंस की यूज़ वहाँ पर होती है, जहाँ पर कि बहुत सारे यूजर्स यूज कर सकते हैं एट ए टाइम। तो ये हो गई लाइसेंसिंग की सॉफ्टवेयर लाइसेंस क्या होता है और कितने टाइप की आपकी सॉफ्टवेयर लाइसेंस होती है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं कि open source सॉफ्टवेयर क्या होता है। open source सॉफ्टवेयर को हम लोग ओएसएस भी बोलते हैं। open source सॉफ्टवेयर का मतलब होता है जो कि जनरली आपको नेट में अवेलेबल हो और उसे मॉडिफाई किया जा सके या फिर वो इजीली डिस्ट्रीब्यूट हो सके सारे लोगों में, कि जिससे कि सारे लोग उसे जान, उसे यूज़ कर सके। उसका जो ओरिजिनल राइट होता है उसका ऐसा नहीं है कि उसे ओरिजिनल राइट उसमें की दी हुई रहती है तभी जाके वो चलेगा, ऐसा कुछ नहीं है। ये मतलब पब्लिक के लिए बनाया गया है कि आपको, आप उसे यूज़ कर सकते हैं, आपके लिए बनाई गई है। क्योंकि open source सॉफ्टवेयर जो होता है यहाँ पर ये एज ए कम्युनिटी या फिर एक सोसाइटी को एक हेल्प किया जाता है कि आप इसे यूज़ कर सकते हैं। क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जहाँ पर लोग पैसे देके तो सारी चीज़ तो नहीं खरीद सकते, तो वहाँ पर उस चीज़ को देखते हुए बहुत सारे डेवलपर ने open source बनाया कि open source का ये चीज़ आया कि open source सॉफ्टवेयर का कॉन्सेप्ट आया, जहाँ पर आगे चल के मैं ये चीज़ बताऊंगा कि ओएसएस कैसे आया और कहाँ से आया ये चीज़। तो यहाँ पर बेसिकली ये चीज़ है कि open source सॉफ्टवेयर जो कि जनरली पब्लिक में यूज़ होता है, जहाँ पर इसका लाइसेंस जो होता है वो मतलब फ्रीली डिस्ट्रीब्यूशन के लिए रखा हुआ रहता है कि कोई भी उसे यूज़ कर सकते हैं कोई भी कंप्यूटर में। तो बेसिकली आप लोग अगर कभी भी अगर open source सॉफ्टवेयर के बारे में अगर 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 समझ समझना चाहे तो इस बात से भी समझ सकते हैं कि जो फ्रीली अवेलेबल हो, जिसमें लाइसेंस की कोई प्रॉब्लम ना हो, उसमें लाइसेंस की नहीं होती है, वो फ्रीली सबके लिए वो बनाई हुई है, उसको मॉडिफाई कर सकते हैं खुद से, उसे डिस्ट्रीब्यूट भी कर सकते हैं सारे लोगों में, ऐसा नहीं है कि आप डिस्ट्रीब्यूट नहीं कर सकते उसे। तो इसीलिए ये इसीलिए इसे open source सॉफ्टवेयर कहते हैं। open source सॉफ्टवेयर जो कोड होता है वो बेसिकली पब्लिक रिपोजिटरी में आपको मिलता है। रिपोजिटरी का मतलब होता है कि पब्लिक डोमेन में आपको मिलता है, जहां पर डिजाइन, डेवलपमेंट और एडिशनल सॉफ्टवेयर जहां पर एनहांस किया जाता है। जहां जैसे कि आपका बहुत सारे आप देखेंगे जो भी एप्लीकेशन होती है उसको डेवलप कर सकते हैं, उसे अपडेट कर सकते हैं, तो उसे मॉडिफाई कर सकते हैं आपका जैसा रिक्वायरमेंट है। तो यहाँ पर ये ये चीज़ यूज़ होती है। तो कॉमनली इसका एग्जाम्पल क्या है ओएसएस का, जैसे कि आप आपको पता ही होगा जीएनयू, जिसे जो यहाँ पर लिनक्स है, लिनक्स एक ऑपरेटिंग सिस्टम है जो कि open source सॉफ्टवेयर है, ये सबको यूज़ कर सकता है और इसकी बहुत सारी वेरिएंट आती है, जैसे काली लिनक्स हो गई, आपके मेंट लिनक्स हो गई, बहुत सारी ऐसे तरीके की आपकी लिनक्स की वर्जन आती है। तो ये सारी क्या हो गई, एक एग्जाम्पल होती है जो कि open source सॉफ्टवेयर है, जो कि फ्रीली अवेलेबल है, आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद आती है मोजिला फायरफॉक्स, ये भी फ्री है, VLC media player, Sugar CRM, G I M P, V N C, Apache web server, Libre Office. ये सारे जो मतलब एप्लीकेशन है, ये सारे जो सॉफ्टवेयर है, ये सारे सॉफ्टवेयर फ्रीली अवेलेबल है मार्केट में, आप चाहे तो डाउनलोड कर सकते हैं, इसे यूज़ भी कर सकते हैं। तो ये चीज़, ये सारे एप्लीकेशन इसका एग्जाम्पल है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं कि open source movement क्या है। Open source movement का ये बेसिकली ये आया है कि कॉपीराइट जब आया कि जब आ, सारे सॉफ्टवेयर्स में ये, आपकी लाइसेंस की लगने लगी, वहाँ पर कॉपीराइट की इशू आ, आ, आने लगी, क्योंकि जब आप लाइसेंस को आप नहीं खरीदते हो और उसको अगर बिना लाइसेंस के अगर चलाते हो तब वहाँ पर कॉपीराइट की इशू आती है। तो बहुत सारे लोग में ये चीज़ प्रॉब्लम आना चालू हो गया, जहाँ पर दिक्कत आती थी कि अगर आप यूज़ कर रहे हैं अगर बिना की का तो फिर आपके ऊपर केसेस हो सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें जब ये चीज़ प्रॉब्लम आ रही थी तब उस टाइम क्या हुआ कि इस चीज़ को देखते हुए उस टाइम एक मूवमेंट स्टार्ट हुआ जो कि आपका open source software का एक कम्युनिटीज तैयार हुआ, जो कि खुद क्या करते हैं, डेवलप करते हैं और अपना जो डेवलपर है वो यूज़र के लिए सोचते हैं कि यूज़र का भी क्या रिक्वायरमेंट है, वो लोग फ्री में जो लोग खरीद नहीं सकते वो लोग कैसे यूज़ कर सकते हैं, वो कैसे अपना काम कर सकते हैं, वो कैसे अपने जितने भी काम है उसको सॉफ्टवेयर के थ्रू बना सकते हैं बिना किसी की को खरीदे हुए। तो उस टाइम ये चीज़, ये जो डेमोग्राफिक जो प्रोफाइल है जो ओएसएस का, पर्टिकुलरली ये चीज़ का आइड, जो आइडिया है वो आया, एक मोटिवेशनल आइडिया आया कि भाई हम अपना जो सोसाइटी है उसमें ऐसा कुछ कंट्रीब्यूट करें कि बहुत सारे ऐसे वर्ग हैं जहाँ पर ये दिक्कत आती है कि कैसे वो खरीदे, कैसे उनको ये चीज़ यूज़ करे, क्योंकि बेसिकली सब लोगों के पास इतने पैसे तो नहीं होते कि सारे सॉफ्टवेयर को वो खरीद सके और ख़रीद के वो लोग यूज़ कर सके। तो इसके इस चीज़ को, इस चीज़ का मद्देनज़र रखते हुए ये चीज़ हम लोग देखते हैं कि कैसे हम लोग सारे लोग तक कोई भी सॉफ्टवेयर पहुंचाएं और वो काम वो लोग कर सके जो उन्हें काम करना है, क्योंकि सारे लोगों के पास पैसा नहीं है। तो इस उसी टाइम ये आ, एक कम्युनिटी डेवलपर कम्युनिटी जो डेवलप होता है जो कि एक आइडियोलॉजी को अपना रखता है कि हमारे सोसाइटी को कुछ प्रोवाइड करना है जो कि एक हेल्दी हो और सोसाइटी को फ्रीली जो सारे इंफॉर्मेशन है उसको मिल सके। और ये जो open source software है जो कि फ्रीली डेवलप मतलब आपकी जो प्लेटफॉर्म्स है वो सारे प्लेटफॉर्म्स में ये फ्रीली अवेलेबल हो, यूज़ कर सके, किसी को भी शेयर कर सके। तो ऐसा सॉफ्टवेयर को बनाया गया कि जिससे कि जो कॉपीराइट की जो इशू है, जो कॉपीराइट लॉ है, जो आप ये इस चीज़ को वॉइड करने के लिए ये ओएसएस को लेके आया गया। तो इसका इम्पैक्ट क्या हुआ कि हमारा जो सोसाइटी है वो इंफॉर्मेशन जो घट रहा था, जहाँ पर आपको पैसे देके ही आपको इंफॉर्मेशन मिल रही थी, इसके बाद क्या वो वो सारी चीज़ें बढ़ना चालू हुआ, क्योंकि यहाँ पर फ्रीली सारे लोग को एक्सेसिबल हो रहा था, सारे लोग डिस्ट्रीब्यूट कर सक रहे थे, सारे लोग उसे यूज़ कर पा रहे थे। तो इसीलिए ओएसएस का जो डेवलपर की जो सोसाइटी है वो बहुत लार्ज है।
सारे कंट्रीज़ में बहुत सारे ऐसे डेवलपर हैं जो कि कम्युनिटी के लिए सोचते हैं, अपने सोसाइटी के बारे में सोचते हैं, और वो क्या करते हैं, ओएसएस जो open source सॉफ्टवेयर जो होता है उसमें अपना खुद का कंट्रीब्यूट कंट्रीब्यूशन करते हैं कि खुद से वो डेवलप करते हैं, अपना सॉफ्टवेयर को रखते हैं या फिर अपना खुद का अपना कोडिंग को वहाँ पर देते हैं। तो इससे क्या होता है कि कम्युनिटी को हेल्प मिलता है, अपने सोसाइटी को क्या करते हैं हम लोग ऊपर की तरफ लेके जाते हैं। तो आशा करता हूँ ये चीज़ मैंने आपको समझा पाया हूँ, और अगर आपको समझ में आया और आप आपको अच्छा लगा, प्लीज़ आप लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, कमेंट करिए, और फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। Thank you.